प्रश्नावली 11.2 का प्रश्न पांचवा कहता है, आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड ए बी खींचिए और ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त तथा बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर का त्रिज्या का एक अन्य वृत्त खींचिए। प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। तो यहाँ पर आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड ए बी खींच लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आठ सेंटीमीटर लंबी एक रेखाखंड ए बी खींच दिया। अब यहाँ पर ये आठ सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो केंद्र ए को केंद्र मानकर प्रश्न कहता है ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या, ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचना है। तो यहाँ पर चार सेंटीमीटर हम यहाँ माप लेते हैं। तो चार सेंटीमीटर ये हमने माप लिया। अब ए को केंद्र मानकर, ए को केंद्र मानकर यहाँ पर एक वृत्त खींच देते हैं हम। तो खींच देते हैं वृत्त को। तो यहाँ पर ए को केंद्र मानकर हमने चार सेंटीमीटर त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींच दिया। अब यहाँ पर प्रश्न कहता है बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक अन्य वृत्त खींचिए। तो यहाँ पर तीन सेंटीमीटर यहाँ पर माप लेते हैं स्केल में, तो तीन सेंटीमीटर माप लिया। अब बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचना है, तो यहाँ पर खींच देते हैं वृत्त को। तो यहाँ पर हमने बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का वृत्त खींच दिया। अब यहाँ पर ए बी का लंबवर्धक ले लेते हैं। तो ए बी की लंबाई आठ सेंटीमीटर, तो लंबवर्धक हो जाएगा इसका चार सेंटीमीटर लंबा, या फिर हम चाप द्वारा निकाल लेते हैं लंबवर्धक। तो हम चाप द्वारा ही निकाल लेते हैं। यहाँ पर इस तरफ आधे से ज़्यादा दूरी का चाप लगाया, इस तरफ आधे से ज़्यादा दूरी का चाप लगाया और उतनी ही दूरी का इस तरफ से चाप लगा दिया। यहाँ पर थोड़ा कम पड़ गया था चाप, इस तरफ लगा देते हैं और तो यहाँ पर प्रतिच्छेदन बिंदु दोनों मिल गए। तो इन दोनों बिंदुओं को मिला देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर मिला दिया। अब यहाँ पर आ गया केंद्र, तो यहाँ पर मान लेते हैं एम बिंदु एम। अब बिंदु एम को केंद्र मानकर, एम को केंद्र मानकर और ए या बी को त्रिज्या लेकर के वृत्त खींच देते हैं। तो हम खींच देते हैं एक वृत्त, अन्य वृत्त। तो यहाँ पर ये वृत्त हम खींच देते हैं।
तो एक अन्य वृत्त खींच दिया। तो यहाँ पर ए को केंद्र मानकर जो हमने ये वृत्त खींचा है, ये वाला, ये वृत्त ए और बी को प्रतिच्छेद करता है। तो यहाँ पर प्रतिच्छेद करता है ए वाले, ए केंद्र वाले वृत्त को इन दोनों बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करता है और बी केंद्र वाले वृत्त को यहाँ पर और यहाँ पर प्रतिच्छेद करता है। तो इन चारों बिंदुओं को नाम दे यहाँ पर देते हैं पी, यहाँ पर क्यू, यहाँ पर दे देते हैं आर और यहाँ पर एस। अब यहाँ पर प्रश्न कहता है प्रत्येक वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखाओं की रचना की। प्रत्येक वृत्त पर यानी कि इस वृत्त पर, इस वृत्त पर दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखा की रचना की। तो बिंदु बी से पी और क्यू को मिलाते हैं, तो मिला देते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर इस वृत्त से बी केंद्र वाले वृत्त से ए केंद्र वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा एक तो हो गई पी और दूसरी हो जाएगी ये क्यू। मिला देते हैं इसको भी। तो यहाँ पर पी बी और क्यू बी दो स्पर्श रेखाएं यहाँ पर ये वाली हो गई। अब यहाँ पर इस वाले वृत्त पर बी केंद्र वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचनी है तो ए केंद्र वाले वृत्त से आर और एस को मिला देते हैं। तो यहाँ पर ए को आर और एस से मिला दिया। तो इस प्रकार इसकी रचना होती है। अब रचना के पद देख लेते हैं। तो यहाँ पर रचना के पद में सर्वप्रथम हमने ए बी बराबर आठ सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचा, ए बी बराबर आठ सेंटीमीटर लंबा रेखाखंड खींचा। फिर ए को केंद्र मानकर चार सेंटीमीटर त्रिज्या का ये वाला वृत्त बनाया और फिर बी को केंद्र मानकर तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का ई लेकर ये वाला वृत्त बनाया। फिर ए बी का ए बी का एक समद्विभाजक खींचा यहाँ पर ये वाला और बिंदु एम दिया वहाँ पर। अब यहाँ पर बिंदु एम को केंद्र माना और ए या बी को त्रिज्या मानकर ये वाला वृत्त खींच दिया हमने। तो इस प्रकार एक अन्य वृत्त जो ये वाला वृत्त बनाया एम केंद्र को लेकर ये वाला वृत्त ए केंद्र वाले और बी केंद्र वाले वृत्तों को पी क्यू आर और एस पर स्पर्श करता है। तो इस तरह ए को आर से मिला दिया, ए को आर से मिला दिया और एस से मिला दिया और बी को पी और क्यू से यहाँ पर मिला दिया। अब रचना का औचित्य है क्योंकि यहाँ पर ए को पी से मिला देते हैं सर्वप्रथम तो तो कोण A P B, A P B यहाँ पर नब्बे अंश का कोण बनाएगी, त्रिज्या स्पर्श रेखा पर लंब होगी। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि बी पी, यहाँ पर बी और पी केंद्र ए वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा है तथा बी क्यू भी केंद्र ए वाले वृत्त पर स्पर्श रेखा है और ए आर और ए एस स्पर्श रेखा बी केंद्र वाले वृत्त पर, ए आर और ए एस स्पर्श रेखा बी केंद्र वाले वृत्त पर है। तो आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से नोट कर लीजिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ लिंक से भी आप इसे और अच्छी तरह से नोट कर सकती हैं।